आर्थिक घटना चक्र, बहुविकल्पीय वस्तुनिष्ठ प्रश्न। एक, वित्त वर्ष 2023-24 के द्वितीय त्रैमास जुलाई से सितंबर में चालू खाते का घाटा सकल घरेलू उत्पाद का कितने प्रतिशत रहा है? ए, एक दशमलव शून्य प्रतिशत, बी, एक दशमलव सात प्रतिशत, सी, दो दशमलव तीन प्रतिशत, डी, तीन दशमलव एक प्रतिशत। उत्तर है ए, यानी एक दशमलव शून्य प्रतिशत। प्रश्न दो, ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्जियन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? ए, हमास इजराइल युद्ध से उपजी परिस्थितियों के बीच हमास हूती विद्रोहियों तथा हिजबुल्लाह के साझा हमलों से बचाव के लिए एक पहल। बी, ये लाल सागर अदन की खाड़ी के रास्ते मालवाहक जहाजों की सुरक्षित आवाजाही सुनिश्चित करने संबंधी एक बहुराष्ट्रीय सुरक्षा पहल है। सी, ये पहल संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के नेतृत्व में पश्चिमी देशों द्वारा प्रारंभ की गई है। डी, इसका संबंध लाल सागर से गुजरने वाले मालवाहक जहाजों पर यमन के विद्रोहियों हूतियों द्वारा मिसाइलों, ड्रोनों से किए जा रहे हमलों से बचाव करने से है। उत्तर ए, हमास इजराइल युद्ध से उपजी परिस्थितियों के बीच ईरान समर्थित हूती विद्रोहियों ने लाल सागर से गुजरने वाले ऐसे सभी जहाजों पर ड्रोनों और रॉकेटों से हमले किए हैं जिन पर इजराइल समर्थक देशों के झंडे लगे हैं। प्रश्न तीन, भारत का पहला कृत्रिम मेधा शहर किस शहर में विकसित किया जा रहा है? A Secunderabad Telangana, B Bengaluru Karnataka, C Vijayawada Andhra Pradesh, D Lucknow Uttar Pradesh. उत्तर है डी। उत्तर प्रदेश सरकार लखनऊ में नादरगंज औद्योगिक क्षेत्र में भारत का पहला कृत्रिम मेधा शहर एआई सिटी विकसित करने पर कार्य कर रही है। प्रश्न चार, वर्ष 2024 के लिए कोपरा के न्यूनतम समर्थन मूल्यों में की गई वृद्धि के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, औसत दर्जे के मिलिंग कोपरा का न्यूनतम समर्थन मूल्य वर्ष 2023 में रुपए दस हजार आठ सौ साठ प्रति क्विंटल से तीन प्रतिशत बढ़ाकर वर्ष 2024 में रुपए ग्यारह हजार एक सौ साठ प्रति क्विंटल कर दिया गया है।
दो, बाल कोपरा गोला का न्यूनतम समर्थन मूल्य वर्ष 2023 में रुपए ग्यारह हजार सात सौ पचास प्रति क्विंटल से दो प्रतिशत बढ़ाकर वर्ष 2024 में रुपए बारह हजार प्रति क्विंटल कर दिया गया है। उपर्युक्त में से सही है ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक एवं दो दोनों, डी ना एक और ना दो। उत्तर है सी, यानी एक एवं दो दोनों। प्रश्न पाँच, भारत में कोपरा यानी नारियल के उत्पादन और विपणन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, केंद्र सरकार प्रतिवर्ष कैलेंडर वर्ष के लिए मिलिंग कोपरा, बाल कोपरा, गोला तथा डी हस्क्ड कोकोनट के न्यूनतम समर्थन मूल्य कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की सिफारिश पर निर्धारित करती है। दो, राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन संघ नेफेड तथा राष्ट्रीय सहकारी उपभोक्ता फेडरेशन एनसीसीएफ कोपरा और डी हस्क्ड नारियल की खरीद कीमत सहायता योजना के तहत सीधे किसानों से करती है। तीन, केरल तथा तमिलनाडु मिलिंग कोपरा के तथा कर्नाटक बाल कोपरा के बड़े उत्पादक राज्य हैं। उपर्युक्त में से सही है ए केवल एक एवं दो, बी केवल दो एवं तीन, सी केवल एक एवं तीन, डी एक दो एवं तीन सभी। उत्तर है डी एक दो एवं तीन सभी। प्रश्न छह, भारत नेट परियोजना के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए इसके अंतर्गत देश की 2.5 लाख ग्राम पंचायतों को 4G network युक्त ब्रॉडबैंड सेवाओं से जोड़ा जा रहा है। बी इसका क्रियान्वयन विशेष उद्देश्य वाहन एसपीवी भारत ब्रॉडबैंड नेटवर्क द्वारा किया जा रहा है। सी इस परियोजना हेतु संसाधन डिजिटल भारत निधि से उपलब्ध कराए जाते हैं। डी 31 दिसंबर 2023 तक देश की सभी ग्राम पंचायतें ब्रॉडबैंड सेवा से जुड़ चुकी हैं। उत्तर है डी 11 दिसंबर 2023 तक देश की दो लाख आठ हजार छह सौ पैंतीस ग्राम पंचायतों तक छह लाख पिचहत्तर हजार चार सौ छियासठ किलोमीटर ऑप्टिकल फाइबर केबल बिछाई जा चुकी थी। प्रश्न सात, भारतीय बैंकों की शुद्ध गैर निष्पादित परिसंपत्तियां अनुपात सितंबर 2023 में किस स्तर पर था? ए एक दशमलव दो प्रतिशत, बी शून्य दशमलव आठ प्रतिशत, सी शून्य दशमलव छह प्रतिशत, डी शून्य दशमलव चार प्रतिशत।
उत्तर है बी, शुद्ध गैर निष्पादित परिसंपत्तियाँ अनुपात का आगणन बैंकों के निबल अग्रिमों या ऋणों के सापेक्ष किया जाता है, जो बैंकों के बकाया कुल अग्रिमों या ऋणों में प्रावधानित धनराशि को घटाकर प्राप्त होता है। प्रश्न आठ, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा वित्तीय अस्थिरता रिपोर्ट 2023 के अनुसार सितंबर 2023 के अंत में भारतीय बैंकों का पूंजी पर्याप्तता अनुपात कितना था? ए चौदह दशमलव छह प्रतिशत, बी पंद्रह दशमलव आठ प्रतिशत, सी सोलह दशमलव छह प्रतिशत, डी सत्रह दशमलव तीन प्रतिशत। उत्तर है सी सोलह दशमलव छह प्रतिशत। प्रश्न नौ, भारत में डिजिटल बैंकिंग के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? एक, वर्तमान में भारत में कतिपय फिनटेक्स नियो बैंक के रूप में गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों के साथ मिलकर डिजिटल बैंकिंग सेवाएँ प्रदान कर रही हैं। दो, भारत में Jupiter FI Money Neo Roger X neo banks के रूप में कार्यरत है। सही कूट है ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक एवं दो दोनों, डी ना एक और ना दो। उत्तर है सी एक एवं दो दोनों। प्रश्न दस, सोलहवें वित्त आयोग का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया है? A doctor Arvind Panagariya, B doctor Rajiv Kumar, C Arvind Subramanian, D V Anantha Nageswaran. उत्तर है ए डॉक्टर अरविंद पनगढ़िया। प्रश्न ग्यारह, सोलहवें वित्त आयोग के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसका गठन संविधान के अनुच्छेद 281 के तहत 31 दिसंबर 2023 को किया गया। दो, डॉक्टर अरविंद पनगढ़िया को इसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। तीन, सोलहवें वित्त आयोग की सिफारिशें 1 अप्रैल 2026 से 31 मार्च 2031 तक की अवधि के लिए होंगी। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक एवं दो, बी केवल दो, सी एक दो तीन सभी, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। उत्तर है सी एक दो तीन सभी। प्रश्न बारह, निम्नलिखित में से कौन सा कानून बहुपक्षीय व्यापार व्यवस्था के नियम कायदों का उल्लंघन करता प्रतीत होता है? एक, संयुक्त राज्य अमेरिका का महँगाई नियंत्रण अधिनियम आईआरए। दो, यूरोपीय संघ द्वारा बनाया गया carbon border adjustment mechanism CBAM। सही कूट है ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक एवं दो दोनों, डी ना एक और ना दो। उत्तर है सी एक एवं दो दोनों। पृष्ठ संख्या एक सौ उनहत्तर।
प्रश्न तेरह। संयुक्त राज्य अमेरिका में पारित महँगाई नियंत्रण अधिनियम के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इलेक्ट्रिक वाहन बैटरी विनिर्माण हेतु भारी सब्सिडी प्रदान की गई है। दो, विनिर्माण में स्थानीय सामग्री के उपयोग को प्राथमिकता प्रदान करना। तीन, मुक्त व्यापार समझौते एफटीए करने वाले देशों से ही उपकरणों के इस्तेमाल को वरीयता प्रदान करना। चार, चीन से आयातित उपकरणों के इस्तेमाल पर रोक लगाना। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी केवल तीन, डी सभी चार। उत्तर है डी सभी चार। प्रश्न चौदह निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में 2023 में हुई वृद्धि ने भारतीय रिजर्व बैंक को असुरक्षित खुदरा ऋणों पर जोखिम भारांकन को बढ़ाने के लिए बाध्य होना पड़ा? एक, भारतीय क्रिप्टो करेंसी बाजार के परिमाण। दो, इक्विटी व्युत्पन्नकों की ट्रेडिंग। तीन तीन पत्ती रमी लूडो तथा क्रिकेट से संबंधित प्रतिस्पर्धाएँ। सही कूट है ए केवल एक, बी केवल एक एवं दो, सी केवल एक एवं तीन, डी एक दो तीन सभी। उत्तर है डी एक दो तीन सभी। प्रश्न पंद्रह है प्रधानमंत्री द्वारा 30 दिसंबर 2023 को देश की पहली अमृत भारत ट्रेन्स को नवविकसित अयोध्या धाम स्टेशन से हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। ये हैं एक दरभंगा अयोध्या धाम आनंद विहार टर्मिनल नई दिल्ली, दो Malda town sir M Visvesvaraya terminal Bengaluru. उपर्युक्त में से सही है ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक एवं दो दोनों, डी ना एक और ना दो। उत्तर है C. Amrit Bharat train LHB push pull train है। गैर वातानुकूलित अमृत भारत ट्रेन में आगे और पीछे दोनों ओर इंजन लगेंगे। इन ट्रेनों में सुंदर और आकर्षक गद्देदार सीटें, सामान रखने के लिए rack, mobile charger point, LED लाइटें, सीसीटीवी, जन सूचना प्रणाली आदि लगाई गई हैं। प्रश्न सोलह है वर्ष 2023 में भारत से निर्यातित कॉफी का मूल्य कितना था? ए रुपए नौ हजार पांच सौ पिचासी करोड़, बी रुपए आठ हजार सात सौ तेईस करोड़, सी रुपए छह हजार नौ सौ चौरासी करोड़, डी रुपए पांच हजार दो सौ पचपन करोड़। उत्तर है ए वर्ष 2023 में भारत ने रुपए नौ हजार पांच सौ करोड़ डॉलर एक हजार एक सौ इकसठ मिलियन मूल्य की तीन लाख सतहत्तर हजार एक सौ अठहत्तर टन कॉफी का निर्यात किया, जो परिमाणात्मक रूप से वर्ष 2022 तीन लाख अट्ठानवे हजार सात सौ अट्ठारह टन की तुलना में पाँच दशमलव पाँच प्रतिशत कम था। डॉलर मूल्य में वर्ष 2023 का निर्यात डॉलर एक हजार एक सौ इकसठ मिलियन, वर्ष 2022 के निर्यात डॉलर एक हजार एक सौ पंद्रह मिलियन से चार दशमलव पाँच प्रतिशत अधिक था। रुपए मूल्य में कॉफी का वर्ष 2023 में निर्यात रुपए नौ हजार पाँच सौ पिचासी करोड़ वर्ष 2022 के निर्यात रुपए आठ हजार सात सौ तेईस करोड़ से नौ दशमलव पाँच प्रतिशत अधिक रहा। कॉफी का सर्वाधिक निर्यात इटली को किया जाता है, उसके बाद जर्मनी तथा रूस का स्थान है। प्रश्न सत्रह है, गारंटीशुदा कीमत योजना किस दाल की खरीद के लिए प्रारंभ की गई है? ए मसूर, बी चना, सी तूर यानी अरहर, डी उड़द। उत्तर है सी तूर या अरहर। प्रश्न अट्ठारह है, किसानों से सीधे तूर यानी अरहर दाल खरीदने की गारंटीशुदा कीमत योजना के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए तूर की खरीद के लिए लॉन्च किए गए पोर्टल पर पंजीकरण कराने वाले किसानों से दाल खरीदी जाएगी। बी दाल की खरीद न्यूनतम समर्थन मूल्य पर नेफेड या एनसीसीएफ द्वारा की जाएगी। सी खरीदी गई दाल का भुगतान प्रत्यक्ष लाभ अंतरण डीबीटी द्वारा किसानों के खातों में किया जाएगा। डी पोर्टल पर पंजीकरण कराने वाले किसान खुले बाजार में तूर दाल की बिक्री नहीं कर सकेंगे। उत्तर है डी दाल बिक्री पोर्टल पर पंजीकरण कराने वाले किसान तूर दाल कहीं भी बेच सकते हैं। प्रश्न 19, ओडिशा के निम्नलिखित प्रसिद्ध उत्पादों पर विचार कीजिए। एक लांजिया साओरा पेंटिंग, दो डुंगरिया कोंध कढ़ाई वाली शॉल, तीन खजूरी गुड़, चार ढेंकनाल मगजी खाद्य पदार्थ, पांच सिमिली पाल काई चटनी, छह नयागढ़ कांति मुंडी बैंगन, सात कोरापुट काला जारी चावल। उपर्युक्त में से कितने पदार्थों को भौगोलिक संकेतक जीआई दर्जा प्रदान किया गया है? ए केवल चार, बी केवल पांच, सी केवल छह, डी सभी सात। उत्तर है डी सभी सात। प्रश्न 20, राष्ट्रीय सांख्यिकीय कार्यालय द्वारा जारी वर्ष 2023-24 के राष्ट्रीय आय के अग्रिम अनुमानों के अनुसार भारतीय अर्थव्यवस्था की आर्थिक विकास दर कितनी रह सकती है?
ए छह दशमलव तीन प्रतिशत, बी छह दशमलव आठ प्रतिशत, सी सात दशमलव तीन प्रतिशत, डी सात दशमलव पाँच प्रतिशत। उत्तर है सी सात दशमलव तीन प्रतिशत। प्रश्न 21 वित्त वर्ष 2023-24 के प्रथम अग्रिम अनुमानों में अनुमानित क्षेत्रवार संवृद्धि दर के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? ए, कृषि, पशुपालन, मत्स्य पालन एवं वानिकी चार दशमलव तीन प्रतिशत, बी, विनिर्माण छह दशमलव पाँच प्रतिशत, सी, निर्माण दस दशमलव सात प्रतिशत, डी, सेवाएँ सात दशमलव सात प्रतिशत। उत्तर है ए, वर्ष 2023-24 में कृषि क्षेत्र की विकास दर एक दशमलव आठ प्रतिशत अनुमानित है। प्रश्न 22 समाचारों की सुर्खियों में रहा स्वयं सिद्ध के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ए, योग को लोकप्रिय बनाने की जनजागरण पहल। बी, भारतीय स्टेट बैंक का वित्तीय उत्पाद। सी, आयुष औषधियों के विपणन का एकीकृत कार्यक्रम। डी, छोटे बच्चों को पढ़ाने की एक अभिनव तकनीक। उत्तर है बी, भारतीय स्टेट बैंक ने दीनदयाल उपाध्याय राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका D A Y dash N R L M के साथ मिलकर महिला स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को न्यूनतम संभव कागजी कार्रवाई के लिए रुपए पांच लाख तक ऋण उपलब्ध कराने के लिए भारतीय स्टेट बैंक का एक उत्पाद है। प्रश्न तेईस, निम्नलिखित देशों पर विचार कीजिए। एक आइसलैंड, दो लीचटेंस्टीन, तीन नॉर्वे, चार स्विट्जरलैंड। उपर्युक्त में से कितने देश यूरोपियन की ट्रेड एसोसिएशन ईएफटीए के सदस्य हैं? ए केवल दो, बी केवल तीन, सी सभी चार, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। प्रश्न है C European free trade association एक अंतर सरकारी संगठन है जो आइसलैंड, लीचटेंस्टीन, नॉर्वे तथा स्विट्जरलैंड के बीच मुक्त व्यापार को बढ़ावा देता है। प्रश्न 24 विशेष आहरण अधिकार एसडीआर के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए एसडीआर एक अंतर्राष्ट्रीय रिजर्व है जो सदस्य राष्ट्रों के विदेशी विनिमय रिजर्व का हिस्सा है। बी एसडीआर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा निर्गत एक करेंसी है। सी एसडीआर का सृजन अंतर्राष्ट्रीय तरलता की समस्या के समाधान हेतु किया गया था। डी एसडीआर का मूल्य अमरीकी डॉलर, यूरो, युआन, येन, ब्रितानी पाउंड से युक्त करेंसी बास्केट के आधार पर तय होता है। उत्तर है बी एसडीआर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा निर्गत एक करेंसी है। प्रश्न 25 भारत सरकार के प्रत्यक्ष करों के संदर्भ में निम्नलिखित तथ्यों पर विचार कीजिए।
एक, निबल प्रत्यक्ष कर संग्रह वर्ष 2013-14 में रुपए छह दशमलव तीन आठ लाख करोड़ से एक सौ साठ दशमलव तीन दो प्रतिशत बढ़कर वर्ष 2022-23 में रुपए सोलह दशमलव छह चार लाख करोड़ हो गया। दो, सकल घरेलू उत्पाद के प्रतिशत रूप में प्रत्यक्ष कर वर्ष 2013-14 में पाँच दशमलव छह दो प्रतिशत से बढ़कर 2022-23 में छह दशमलव एक एक प्रतिशत हो गया। उपर्युक्त में से सही है ए केवल एक, बी केवल दो, सी केवल एक एवं दो, डी ना एक और ना दो। सही उत्तर है सी केवल एक एवं दो। प्रश्न 26, वर्ष 2022-23 में भारत में कितने आयकर रिटर्न दाखिल किए गए? ऑप्शंस हैं ए पाँच दशमलव तीन नौ करोड़, बी छह दशमलव तीन आठ करोड़, सी सात दशमलव नौ छह करोड़, डी सात दशमलव सात आठ करोड़। उत्तर है डी। भारत में दाखिल किए गए आयकर रिटर्नों की संख्या वित्त वर्ष 2013-14 में तीन दशमलव आठ करोड़ से एक सौ चार दशमलव नौ एक प्रतिशत बढ़कर 2022-23 में सात दशमलव सात आठ करोड़ हो गई। प्रश्न 27, प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए, इस योजना की घोषणा 22 जनवरी 2024 को प्रधानमंत्री द्वारा स्वयं की गई। बी, इस योजना अंतर्गत एक करोड़ घरों की छतों पर सौर ऊर्जा संयंत्र लगाए जाएंगे। सी, इस योजना का क्रियान्वयन राज्य सरकारों द्वारा अपने स्वयं के स्रोतों से किया जाएगा। डी, योजना का लक्ष्य निर्धनों एवं मध्य वर्ग के परिवारों में बिजली बिल की लागत को कम करना है। उत्तर है सी, यानी इस योजना का क्रियान्वयन राज्य सरकारों द्वारा अपने स्वयं के स्रोतों से किया जाएगा। प्रश्न संख्या 170। प्रश्न 28, किसी देश द्वारा निम्नलिखित के परिप्रेक्ष्य में किए गए लेन देनों पर विचार कीजिए। एक, वस्तुओं का व्यापार। दो, सेवाओं का व्यापार। तीन, हस्तांतरण भुगतान। उपर्युक्त में से कितने प्रकार के लेन देन भुगतान संतुलन के चालू खाते के संघटक हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। उत्तर है सी, यानी सभी तीन। प्रश्न उनतीस, भारत में विदेशी विनिमय कोषों का अभिरक्षक कौन सा निकाय है? ए वित्त मंत्रालय भारत सरकार, बी भारतीय रिजर्व बैंक, सी भारतीय स्टेट बैंक, डी भारतीय प्रतिभूतियां एवं विनिमय बोर्ड। उत्तर है बी भारतीय रिजर्व बैंक विदेशी विनिमय कोषों का अभिरक्षक है। विदेशी विनिमय कोषों में विदेशी करेंसियों, स्वर्ण भंडार, विशेष आहरण अधिकार तथा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के पास रिजर्व की स्थिति आते हैं।
प्रश्न तीस। भारत सरकार के थिंक टैंक नीति आयोग द्वारा जारी एक अध्ययन multi dimensional poverty in India since 2005-6 के अनुसार 2013-14 एवं 2022-23 के बीच भारत के कितने लोग बहुआयामी निर्धनता से बाहर आए हैं? ए 24.8 करोड़, बी 23.5 करोड़, सी 22.8 करोड़, डी 21.6 करोड़। उत्तर है ए। नीति आयोग के आकलन अनुसार भारत में बहुआयामी निर्धनता के अंतर्गत जीवन यापन कर रहे लोगों का अनुपात वर्ष 2013-14 में उनतीस दशमलव सत्रह प्रतिशत से घटाकर 2022-23 में ग्यारह दशमलव दो आठ प्रतिशत रह गया है। 2019-21 के बीच ये अनुपात चौदह दशमलव नौ छह प्रतिशत था। प्रश्न इकतीस। नीति आयोग के एक आकलन के अनुसार 2013-14 एवं 2022-23 के बीच बहुआयामी निर्धनता में रह रहे लोगों की संख्या के सर्वाधिक कमी किस राज्य में हुई थी? A Madhya Pradesh, B Rajasthan, C Uttar Pradesh, D Bihar. उत्तर है सी। 2013-14 एवं 2022-23 के बीच उत्तर प्रदेश में पाँच दशमलव नौ चार करोड़, बिहार में तीन दशमलव सात सात करोड़, मध्य प्रदेश में दो दशमलव तीन करोड़ तथा राजस्थान में एक दशमलव आठ सात करोड़ लोग बहुआयामी निर्धनता से बाहर आए। प्रश्न बहत्तर, बहुआयामी निर्धनता की अवधारणा किसके द्वारा विकसित की गई है? ए सबीना एल काइर एवं James Foster, B Amartya Sen, C Mahbub ul Haq, D Jean Dreze. उत्तर है ए सबीना अल कायर एवं जेम्स फोस्टर। प्रश्न तैतीस, नीति आयोग ने निम्नलिखित में से किस निकाय के साथ मिलकर राष्ट्रीय बहुआयामी निर्धनता सूचकांक विकसित किया है, जिसको प्रयुक्त करके राष्ट्रीय, राज्य एवं जिला स्तर पर बहुआयामी निर्धनता का आकलन किया जा सकता है? एक, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, दो, Oxford poverty and human development initiative, तीन, राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय, चार, विश्व बैंक। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी केवल तीन, डी सभी चार। उत्तर है ए। नीति आयोग ने भारत के लिए राष्ट्रीय बहुआयामी निर्धनता सूचकांक को संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम तथा Oxford poverty and human development initiative OAHI के साथ मिलकर विकसित किया है। प्रश्न चौंतीस, अंतर्राष्ट्रीय नौवहन के महत्वपूर्ण मार्ग हैं। एक, होर्मुज की खाड़ी, दो, मलक्का जलडमरू मध्य, तीन, बाब अल मांडेब जलडमरू मध्य। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं।
उत्तर है सी, होर्मुज जलडमरू मध्य फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी के बीच स्थित है, जो फारस की खाड़ी से खुले महासागर तक एकमात्र समुद्री मार्ग प्रदान करता है। मलक्का जलडमरू मध्य अंडमान सागर, हिंद महासागर और दक्षिण चीन सागर, प्रशांत महासागर को जोड़ने वाला मार्ग है। बाब अल मंडेब यमन और अफ्रीका के हॉर्न में जिबूती और इरिट्रिया के बीच एक जलडमरू मध्य है। प्रश्न 35 वर्ष 2022-23 ब अ में केंद्र एवं राज्यों का शिक्षा पर व्यय कुल व्यय का कितने प्रतिशत था? ए छह दशमलव पाँच प्रतिशत, बी सात दशमलव दो प्रतिशत, सी नौ दशमलव पाँच प्रतिशत, डी दस दशमलव छह प्रतिशत। उत्तर है सी। वित्त वर्ष 2022-23 ब अ में केंद्र सरकार एवं राज्य सरकार का शिक्षा पर व्यय रुपए सात लाख सत्तावन हजार एक सौ अड़तीस करोड़ था, जो इनके कुल व्यय रुपए अस्सी लाख आठ हजार छह सौ चौरासी करोड़ का नौ दशमलव पाँच प्रतिशत था। प्रश्न छत्तीस, वर्ष 2022-23 ब अ में केंद्र एवं राज्य सरकारों का स्वास्थ्य पर व्यय इनके सम्मिलित कुल व्यय का कितने प्रतिशत था? ए तीन दशमलव दो प्रतिशत, बी पाँच दशमलव तीन प्रतिशत, सी छह दशमलव एक प्रतिशत, डी छह दशमलव नौ प्रतिशत। उत्तर है डी। वर्ष 2022-23 के बजट अनुमानों में केंद्र सरकार एवं राज्य सरकारों का कुल व्यय रुपए अस्सी लाख आठ हजार छह सौ चौरासी करोड़ अनुमानित था, जिसमें से छह दशमलव नौ प्रतिशत यानी रुपए पांच लाख अड़तालीस हजार आठ सौ पचपन करोड़ स्वास्थ्य पर खर्च किया गया। प्रश्न सैंतीस, भारत में सर्वाधिक क्रेडिट कार्ड जारी करने वाला बैंक है? A H D F C bank, B ICICI bank, C SBI cards, D Axis bank. उत्तर है ए एचडीएफसी बैंक द्वारा जारी एक सूचना के अनुसार 23 जनवरी 2024 तक उसके द्वारा दो करोड़ से अधिक क्रेडिट कार्ड जारी किए जा चुके थे, जो किसी एक बैंक द्वारा जारी किए गए सर्वाधिक थे। इसके बाद आईसीआई बैंक, एसबीआई कार्ड तथा एक्सिस बैंक का स्थान था। प्रश्न 38, निम्नलिखित राज्यों पर विचार कीजिए। एक आंध्र प्रदेश, दो गुजरात, तीन कर्नाटक, चार तमिलनाडु। उपर्युक्त में से कितने राज्य पांचवें logistics ease across different states leads 2023 में फास्ट मूवर्स संवर्ग में है? ए केवल दो, बी केवल तीन, सी सभी चार, डी उपर्युक्त में से कोई भी नहीं।
उत्तर है डी, पांचवें लीड्स यानी L E A D S leads 2023 में आंध्र प्रदेश, गुजरात, कर्नाटक, तमिलनाडु, तटीय राज्य संवर्ग, हरियाणा, पंजाब, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, भूमि सीमाओं से घिरे राज्य संवर्ग, असम, सिक्किम तथा त्रिपुरा, पूर्वोत्तर राज्य संवर्ग तथा चंडीगढ़ और दिल्ली, संघ, शाह, क्षे संवर्ग, अचीवर्स संवर्ग में हैं। प्रश्न उनचालीस। नीति आयोग द्वारा विकसित बहुआयामी निर्देशांक के आगणन में निम्नलिखित में से किस पर विचार नहीं किया गया है? ए, परिवार का आय स्तर, बी, नागरिकों के बैंक खाते, सी, नागरिकों की आवास व्यवस्था, डी, नागरिकों को उपलब्ध पेयजल सुविधा। उत्तर है ए, परिवार का आय स्तर। प्रश्न 40 निम्नलिखित में से कौन सा राज्य स्टार्टअप रैंकिंग 2022 में उत्कृष्ट प्रदर्शनकारी बेस्ट परफॉर्मर संवर्ग में है? एक गुजरात, दो महाराष्ट्र, तीन कर्नाटक, चार तेलंगाना। सही कूट है ए केवल एक एवं तीन, बी केवल एक दो तीन, सी केवल एक, डी एक दो तीन चार सभी। उत्तर है ए केवल एक एवं तीन। पृष्ठ संख्या एक सौ इकहत्तर। इस पृष्ठ पर उत्तर व्याख्या सहित दिए हुए हैं, जिन्हें कि हम पहले ही बता चुके हैं। पृष्ठ संख्या एक सौ बहत्तर।